यह अल्ट्रा लो डी फ्रीजर बॉडर लंबर पीएस एडाब्ल्यू यू एल्डीएफ 350 यह इसका डिजितल कंट्रोलर जिसमें अलगलग डिस्प्लेज आ रहे है पहला तो आपका डेट डिस्प्लेज करेगा टाइम यह प्रोसेस ओन और यह चेंबर का इंटरनल चेंबर है और यह जो है जो सट वैलियू है जो हमने सैट किया हुआ है इसमें चेंजस के लिए जो पासवर्ड है वो है डाउन पहले आप मेन्यू प्रेस करें फिर डाउन मेन्यू अप एसकेप सब्सक्राइब जितना भी लगाना चाहते हैं टाइमर लगाएंगे तो टेंपरेचर अटेन होने के बाद कि टाइमर स्टार्ट होगा जितनी देर का टाइमर है उसके बाद को अगर मशीन को रणिंग मोड में रखना है तो यह टाइमर अमेशा जीरो पे रहना चाहिए कि यह डिले जो है यह कंप्रेसर अगर एक बार कट करता है तो उसके बार 99 सेकंद का अमने डिले टाइमर चट डाला हुआ है ताकि इसकी सेफ्टी रहे उसके लिए मेन्यू से बाहर आने के लिए इसके प्रेस करोंगे आप तो इसमें एक इस्टा फीचर जो है वो बैटरी बैक अपका है उसके लिए आप इसको हमेशा ओन मोड में रखे स्विच आफ को यूपीएस का स्विच है इंकेस ओफ पावर फेलियर आपकी मशीन बंद हो जाएगी लेकिन यह डिस्प्लेय आपका आठ गंटे तक का बैक अप है आठ गंटे तक यह ओन रहेगा आप अंदर का टेंपरेचर देख सकते हैं और यह एक अलार्म रहेगा अगर इनकेस पावर फेलियर है तो आडियो विज्वल अलार्म आपको डिस्प्लेय होता रहेगा